हेलो दोस्तों, अगर आप इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं या अगर आप ऑलरेडी इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के डोमेन में हैं, सो आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट है जो आपको करना चाहिए और वो है CISM, certified information security manager. इस सर्टिफिकेट को प्रिपेयर करने के लिए इसाका ऑर्गेनाइजेशन ने एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक पब्लिश करी है जो जिसका लेटेस्ट एडिशन है 16th EDITION और ये फर्स्ट जून 2022 से एप्लीकेबल हो गया है। इस बुक का नाम है CISM review manual 16th edition. मैं इसी बुक को फॉलो करते करते हुए इसके जो चार डोमेन हैं, चारों डोमेन मैं आपको खूब डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। चारों डोमेन में first domain information security governance का है, नेक्स्ट है information risk management, third one है information security program development and management and fourth domain है इंसिडेंट मैनेजमेंट। ये चारों ही डोमेन के सारे टॉपिक अलॉन्ग विथ कुछ क्वेश्चंस भी आपको मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, सो that ये आपको हेल्प करेगा साइबर सिक्योरिटी के CISM review manual को समझने में और एग्जाम को क्रैक करने में। ठीक है, ये मेरा दूसरा वीडियो है। इसके पहले वीडियो में मैंने कुछ टॉपिक कवर किए थे, बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जल्दी से रिकैप दे देता हूँ। ठीक है, so basically information security governance इस चैप्टर में, इस चैप्टर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला पार्ट है इंटरप्राइज गवर्नेंस और दूसरा पार्ट है इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी। ठीक है, so information so enterprise governance क्या होता है पहले वो समझते हैं। इंटरप्राइज गवर्नेंस को बेसिकली जब कभी बात करते हैं तो पहले हम लोग इंटरप्राइज समझते हैं। इंटरप्राइज की जब कभी मैं बात करूंगा तो आप ये समझिएगा मैं इंटरप्राइज IT की बात कर रहा हूँ। देखिए, डेवलप वर्ल्ड में ज़्यादातर अगर हम लोग बोले तो नेशनल क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की जब कभी बात करते हैं तो वो मैनेज और कंट्रोल किया जाता है प्राइवेट सेक्टर्स के द्वारा एज पर इसाका बुक। ठीक है, और जितने भी प्राइवेट सेक्टर्स हैं ज़्यादातर दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स को बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं और ये कोविड फ्रेमवर्क से लिया गया है, वो है गवर्नेंस और मैनेजमेंट। अब गवर्नेंस क्या होता है? गवर्नेंस में बेसिकली कोई भी स्टेक होल्डर होता है ना ऑर्गेनाइजेशन में, मे बी इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो, वो भी चलता है, उसकी नीड समझते हैं, उसकी नीड को इवेल्युएट करते हैं और इवेल्युएट करने के बाद उसको हम लोग ये देखते हैं जो ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव है उसके साथ वो मैच कर रहा है कि नहीं मैच कर रहा है, उसके साथ कुछ बैलेंस बन रहा है कि नहीं बन रहा है। जैसे अगर बिजनेस हेड ने एक रिक्वायरमेंट लाया कि भाई आजकल साइबर सिक्योरिटी के अटैक्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, I recommend कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में सीसॉक होना चाहिए। CSOC is what? Cyber security operational centre, जो सारे ट्रैफिक को मॉनिटर करेगा, क्या डेटा बाहर जा रहा है ऑर्गेनाइजेशन से, क्या डेटा अंदर आ रहा है, कोई अटेम्प्ट हो रहा है क्या हैक करने का, किसी ने डीडॉस अटैक किया है या किसी भी तरह कोई अटैक हो रहा है, उसको मॉनिटर करेगा। सो वो कह रहा है कि बिजनेस हेड ने कहा कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में एक सीसॉक होना चाहिए। अब गवर्नेंस क्या करेगा, इसकी इस रिक्वायरमेंट को, स्टेक होल्डर रिक्वायरमेंट को समझेगा, इवेल्युएट करेगा और देखेगा कि ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव के साथ मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा, हो रहा है। अब ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, उसका ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन उसमें एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होता है प्रॉफिट। वो कहेगा भाई हमें हमें एंड ऑफ द क्वार्टर या end of the year X amount का प्रॉफिट चाहिए, अगर हमने आपके लिए आपकी रिक्वायरमेंट मानी तो क्या मेरे को प्रॉफिट मीट करेगा कि नहीं करेगा, या नहीं मानी तो क्या मेरे प्रॉफिट में कुछ फ़र्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। ये गवर्नेंस की टीम इस्टेब्लिश करती है। तो उसके लिए वो क्या करेगी, वो देखेगी अगर आपने सीसॉक इस्टेब्लिश नहीं किया और कोई साइबर अटेम्प्ट सक्सेस हुआ तो आपका एक्स अमाउंट का मॉनेटरी लॉस होगा, आपका डेटा लॉस हो सकता है, आपका ब्रांड वैल्यू इम्पैक्ट कर सकता है। ब्रांड वैल्यू इम्पैक्ट किया तो ऑफकोर्स आपका मॉनेटरी लॉस होगा ही होगा, ठीक है। अब अगर उसने कहा कितना लॉस हो सकता है, तो इसको भी वैल्यू को भी हम लोग कैलकुलेट करने की बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं। तो उसने कहा मान लीजिए आपका लॉस अगर अटेम्प्ट हुआ और सक्सेस हुआ तो आपका टेन मिलियन डॉलर का लॉस होगा, लेकिन उसने कहा मेरा प्रॉफिट ट्वेंटी मिलियन डॉलर का होना चाहिए। उसने कहा ठीक है, देन अगर आपने सीसॉक इस्टेब्लिश किया उसका कॉस्ट कितना आएगा, फाइव मिलियन डॉलर। तो उसने कहा भाई तुम ट्वेंटी मिलियन डॉलर तुम्हारा प्रॉफिट है, उसमें से अगर तुम फाइव मिलियन डॉलर इस्टेब्लिश करोगे देन ये आपको हेल्प करेगा आपके प्रॉफिट को मेंटेन करने में और ऑर्गेनाइजेशन का प्रोग्रेस करने में भी। तो भाई ये बात जो है समझ में आती है मैनेजमेंट को, and they will say okay ठीक है विल इस्टेब्लिश. सो इस तरह का बैलेंस बनाने का ट्राई करता है गवर्नेंस। इसके बाद वो क्या करता है, नेक्स्ट आ जाता है मैनेजमेंट। गवर्नेंस ने एक बार इस्टेब्लिश कर लिया कि ठीक है ये स्टेक होल्डर की बिजनेस हेड की रिक्वायरमेंट को हम लोग फुलफिल करने जा रहे हैं, तो फिर वो आगे बोलेगा मैनेजमेंट को। मैनेजमेंट क्या करेगा, मैनेजमेंट चार चीज़ें करता है। मैनेजमेंट पहले प्लान करेगा, फिर उस प्लान को बिल्ड करेगा, फिर उसको एग्जीक्यूट या रन करेगा और बाद में मॉनिटर करेगा। मॉनिटर क्या करेगा, मॉनिटर ये देखेगा कि भाई जो हमने सीसॉक इस्टेब्लिश किया है इसके सारे कंपोनेंट, सारी टेक्नोलॉजी जैसा हमने सोचा था वैसे ही काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ये वही रिजल्ट दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं जो हमने एक्सपेक्ट किया था, तो ये मॉनिटर करेगा। और of course most important thing ये देखेगा कि गवर्नेंस ने जो हमें एक्सप्लेन किया था कि ये ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को अचीव करने में हेल्प करेगा, तो ये वो अचीव कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। ये सारी चीज़ें मैनेजमेंट करेगी। तो मैनेजमेंट क्या करेगी, मेजरली चार चीज़ें करती है। जो डायरेक्शन गवर्नेंस ने दिया है उस डायरेक्शन के बेसिस पे वो प्लान करेगा, बिल्ड करेगा, रन करेगा और मॉनिटर करेगा डिफरेंट एक्टिविटीज़ को, और इंश्योर करेगा कि those are align with the direction set by the governance body.
गवर्नेंस बॉडी में जो डायरेक्शन दिया है, डायरेक्शन मतलब आ, उसने फर्स्ट पॉइंट बोला कि भाई सी सॉक इस्टेब्लिश करना है, कब तक करना है, सिक्स मंथ में करना है। क्या क्या टेक्नोलॉजी होंगी, उसने कहा सिम करना है, security event security incident and event monitoring system लाना है, सिम एस I E M. उसने कहा privilege and identity access management चाहिए, पिम, ठीक है। और क्या चाहिए, डीएलपी सोल्यूशन चाहिए, data loss and prevention solution चाहिए। और क्या चाहिए, उसने कहा हमारा जो भी ट्रैफिक बाहर जाएगा या अंदर आएगा it has to be encrypted, ठीक है, इंक्रिप्शन टूल चाहिए। फिर और क्या चाहिए, उसने कहा फायरवॉल होना चाहिए, पैरामीटर लेवल पे कंट्रोल्स होने चाहिए, इंटरनल सिक्योरिटी होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें उसने कुछ डायरेक्शन दी हैं और वो मैनेजमेंट ने उसको फिर प्लान किया, बिल्ड किया, रन किया और बाद में मॉनिटर किया, ठीक है। तो ये दो कंपोनेंट ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशन अच्छे से फॉलो करते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया गवर्नेंस क्या होता है, मैनेजमेंट क्या होता है। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अगर कोई इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी फेलियर हो जाता है, सो वो फेलियर कभी भी हम लोग ये नहीं कह सकते कि वो हमेशा टेक्नोलॉजी का फेलियर होगा। अब इसमें हमारे लिए चार ऑप्शन देते हैं, टेक्नोलॉजी का फेलियर माने या स्टेक होल्डर का फेलियर माने, गवर्नेंस का माने, मैनेजमेंट का माने। ये हमेशा आप ये ध्यान रखिएगा, टेक्नोलॉजी को लोएस्ट प्रायोरिटी देते हैं because technology work as per our configuration, as per our requirement. और इसमें सबसे ज़्यादा जो फेलियर में इम्पैक्ट पड़ता है या who will be most responsible person for this, वो रहता है गवर्नेंस। क्यों? Because governance peoples are the person जिनको सिक्योरिटी डोमेन का पर्टिकुलर सोल्यूशन चाहिए कि नहीं चाहिए, वहाँ से उनका रोल शुरू होता है। प्लस उसमें क्या रिक्वायरमेंट आई है और उसको कैसे कॉन्फ़िगर करना है, वो सारा डायरेक्शन गवर्नेंस टीम देती है, ठीक है। तो दैट is the reason जो गवर्नेंस टीम है वो इसमें रिस्पॉन्सिबल होती है। अब इसके बाद अगर हमें इसको इस्टेब्लिश करना है, सो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर कोई भी नया सिस्टम या कोई भी नया डिपार्टमेंट या कोई भी नया टूल लाते हैं तो उसमें बहुत सारा रेजिस्टेंस दिखता है, ठीक है। मतलब चेंजेस इतने जल्दी लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो अगर हम लोग को significant improvement in information security चाहिए तो उसके लिए क्या करना चाहिए? उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो senior management and board of director होते हैं, they must be held accountable. उनको अकाउंटेबल होना चाहिए फॉर इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस। क्यों होना चाहिए? बिकॉज दे, अगर वो अकाउंटेबल होंगे then they must provide necessary leadership. First point, necessary leadership वो प्रोवाइड करेंगे। सेकंड क्या करेंगे, वो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर स्टैब्लिश करेंगे। Oversight, third point is oversight, they will give the oversight information. Then उसके बाद आपको रिसोर्सेज देंगे, वो आपको प्रोसेस स्टैब्लिश करने में हेल्प करेंगे।
ओके, तो fourth point is resources and fifth point is process establishment. And ensure करेंगे कि जो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस है वो इंटीग्रल और ट्रांसपेरेंट पार्ट होगा इंटरप्राइज गवर्नेंस है। सी, एक तो हो गया इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस, बट एक गवर्नेंस तो वो भी होता है ना जो इंटरप्राइज लेवल पे होता है, जो सिक्योरिटी के अलावा भी जो बाकी वर्टिकल्स हैं उसको भी मैनेज करता है। तो ये देखेगा, जो सीनियर मैनेजमेंट है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, वो इंश्योर करते हैं कि इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस वो एक इंटीग्रल और ट्रांसपेरेंट पार्ट हो हमारे इंटरप्राइज गवर्नेंस के साथ भी। ठीक है, तो ये सारा चीज़ें हम लोग को मिलता है with the help of senior management and board of director, and that is the reason उनको अकाउंटेबल बनाया जाता है। ठीक है, क्लियर? यहाँ तो कोई डाउट है? अगर डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको फिर से एक्सप्लेन करूँगा। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये मैं अभी कंसेप्ट्स आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। कंसेप्ट्स के बेसिस पे आप जब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा क्वेश्चन सॉल्व करने में। और क्वेश्चन भी कैसे सॉल्व करते हैं वो मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि इस वीडियो में चार क्वेश्चन कम से कम आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है जिसमें आता है वैल्यू क्रिएशन। देखिए, कोई भी इंटरप्राइज होती है वो तभी एग्जिस्ट कर पाती है अगर उसमें, अगर वो कोई स्टेक होल्डर के लिए वैल्यू क्रिएट कर रही है। अगर वैल्यू क्रिएट नहीं कर रही है तो इंटरप्राइज का कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं रहता। फिर स्टेक होल्डर का इंटरेस्ट खत्म हो जाता है क्योंकि उसके लिए कोई वैल्यू नहीं है उस इंटरप्राइज के साथ एसोसिएट होने में, उसका इंटरेस्ट खत्म होने लगता है और फॉलोड बाय इंटरप्राइज का भी लॉस होना शुरू हो जाता है। सो वैल्यू क्रिएट करने के लिए हम लोग को एक, कुछ चीज़ें, कुछ चीज़ें फॉलो करनी पड़ती हैं, जिसमें पहला ये okay, so there is a framework, ये एक कोविड फ्रेमवर्क से सो वैल्यू क्रिएशन का मीनिंग क्या होता है? Value creation means benefit at an optimal resource cost while minimize well, ठीक है, तो वैल्यू क्रिएशन करना चाहिए। बट वैल्यू क्रिएशन होता क्या है? वैल्यू क्रिएशन का मतलब होता है कि आपके ऑर्गेनाइजेशन को बेनिफिट होना चाहिए with the basis of optimal resource cost. अगर आपको सेम एग्जांपल में लेता हूँ, सीसॉक एस्टेब्लिश करना है, ठीक है, आपको कोई टेक्नोलॉजी एस्टेब्लिश करने में अगर मान लीजिए चार रिसोर्स लग रहे हैं, L zero, L one, L two, L three और एल फोर, बट समहाउ आप मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, आपने दस रिसोर्स डाल दिए, सो आपका काम तो हो रहा है बट रिसोर्स आपके ज़्यादा लग रहे हैं। So first important point for the value creation is resource optimization और फॉलोड बाय ऑप्टिमाइजिंग रिस्क। आपने वो वो टूल डाल दिए जो आपको ज़रूरत नहीं थी, या हो सकता है अगर मान लीजिए आपने कोई टूल डाला उसमें वो फीचर है, मान लीजिए एक आपने सिम सोल्यूशन का कोई टूल डाला, उस फीचर और उस टूल के थ्रू आप इंक्रिप्शन भी कर सकते हैं या आप ट्रैफिक मॉनिटरिंग भी कर सकते हैं, तो आपको ट्रैफिक मॉनिटर करने के लिए अलग से कोई टूल लेने की ज़रूरत नहीं है।
आपको फायरवॉल लेने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको कोई आ, कोई पोर्ट ब्लॉक करना है। अगर एक्स टूल में की बेसिस पे आप दो तीन टेक्नोलॉजी का काम कर सकते हैं तो आपको दो तीन टेक्नोलॉजी लेने की ज़रूरत ही नहीं है। आप उसका फीचर को यूज़ करके you can optimize and you can get your objective done. But होता क्या, बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन में जो मैंने ऑब्जर्व किया है वो हर टेक्नोलॉजी के लिए अलग अलग टूल लेते हैं, जबकि एक टेक्नोलॉजी में मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं which helps you to optimize your risk and optimize your resources, but उतना कोई ध्यान नहीं देता है। ठीक है, तो इसका बेसिकली कैसा फ्लो रहता है, सबसे पहले आता है स्टेक होल्डर नीड, उसको इवेल्युएट करते हैं और मैनेज कर और देखते हैं कि वो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव के साथ मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। गवर्नेंस के ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं in terms of value creation, तो हमें तीन चीज़ें बहुत ध्यान देनी पड़ती हैं। हमें देखना है कि बेनिफिट कितना हो रहा है, बेनिफिट रियलाइजेशन देखना होता है, जो मैंने अभी बैलेंस बताया था, सी सॉक एस्टेब्लिश करने या ना करें, करेंगे तो क्या फ़ायदा है, नहीं करेंगे तो क्या नुकसान है। देन रिस्क ऑप्टिमाइजेशन, हमारा रिस्क कितना कवर हो रहा है, हमारा ऑप्टिमाइज हो रहा है। पहले हमारे पास एक्स लेवल का रिस्क था, अभी हमारे पास वाई लेवल का रिस्क है। ठीक है, तो we are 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 getting in more secure way और हमारा रिस्क और एक्सपोज हो रहा है, वो सब चीज़ें इवेल्युएट करते हैं। And third is resource optimization, जो मैंने अभी बताया आपको। ठीक है, सो स्टेक होल्डर नीड एंड उसके बेसिस पे evaluation, and then we try to get some value, we will try to create some value, और वही हमारा गवर्नेंस का ऑब्जेक्टिव होता है। गवर्नेंस का ऑब्जेक्टिव तीन होता है, benefit realization, risk optimization and resource optimization. आपके पास डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन कैसे आएगा वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा आगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है जिसमें देयर आर सर्टेन प्रिंसिपल्स जो कोविड फ्रेमवर्क से लिए गए हैं, जिसकी बेसिस पे गवर्नेंस सिस्टम को इस्टेब्लिश करने में या मेंटेन करने में या इंश्योर करने में कि जो हमारा गवर्नेंस सिस्टम है that is one of the best system when it's come to the enterprise IT. ठीक है, वो कौन से फाइव प्रिंसिपल हैं? बेसिकली जो फाइव प्रिंसिपल्स हैं, it states that governance system for enterprise IT should be built for numerous component that can be of different type and that work together holistically. Component हमारे अलग-अलग हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास सिम हो सकता है, डीएलपी हो सकता है, पिम हो सकता है, इंक्रिप्शन हो सकता है, ऐसे हमारे पास बहुत सी टेक्नोलॉजी होती हैं, but they should work together holistically, means वो सारे एक साथ वर्क करके उनका ऑब्जेक्टिव, उनका टारगेट एक ही होना चाहिए, to secure the organization, to create a secure environment, secure environment for any enterprise. ठीक है, और इसके अलावा ऐसा भी होना चाहिए कि वो एडजस्ट ना हो पाए based on the environment. For example आपका एक्स टूल है जो ऑन प्रीमाइस एनवायरनमेंट में तो चल रहा है, एनवायरनमेंट में तो चल रहा है, बट अगर मेरा वो टूल क्लाउड में नहीं चल रहा है, सो प्रॉब्ली वो एक इशू हो सकता है। So second point is Governance system for enterprise IT should be dynamic and adjust to change in the environment and the impact of those changes. उस चेंजेस की वजह से कोई अगर इम्पैक्ट होता है तो उसको भी वो एब्जॉर्ब कर पाए, वो मैनेज कर पाए। And third more most important principle is there must be a distinction between governance and management. See, sometimes governing body, they start doing management, they start doing planning, building, running and execution or monitoring the things, or vice versa. Management, they start doing governance part. So there must be a clear demarcation between the uh, governance and management. ये भी हमारा one of the critical part है when it comes to the important principles of COBIT framework for enterprise IT. Next part is customization. हमारा कोई भी टूल होगा वो कस्टमाइज होना चाहिए। देखिए मैं आपको टूल का एज एन एग्जाम्पल की तरह समझा रहा हूँ, ऐसे बहुत से कंपोनेंट हो सकते हैं। जब मैं आपको टूल से एक्सप्लेन करूँगा तो आपको समझने में आएगा जो प्रिंसिपल है। तो नेक्स्ट प्रिंसिपल है it should be tailored to the need of the enterprise. जो इंटरप्राइज की नीड है, फॉर एग्जांपल इंटरप्राइज को चाहिए कि मेरा जो टूल है that should work at, जैसे मैंने अभी बताया क्लाउड में भी काम करना चाहिए, या मान लीजिए कोई टूल का एक रिपोर्ट है, रिपोर्ट ने कहा कि मेरे को ऐसा डेटा चाहिए जो रात में दो बजे से लेकर सुबह चार बजे तक अगर किसी ने कोई भी फाइल डाउनलोड करी है तो वो डेटा हमारे पास आना चाहिए, और उसका साइज़ क्या था, किस लोकेशन से वो डाउनलोड हुआ, उसका होस्ट नेम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, आईपी क्या है, टाइम क्या है, ये सब डिटेल चाहिए। सो पॉइंट is जो रिपोर्ट है वो सब टेलर्ड होनी चाहिए, कस्टमाइज होनी चाहिए, सो that हम लोग उसको इंटरप्राइज की नीड के हिसाब से यूज़ कर सकें। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आता है कि ये जो जो इंटरप्राइज का जो रिक्वायरमेंट है वो एंड टू एंड कवर होना चाहिए। एंड टू एंड कवर होना चाहिए मतलब मान लीजिए एक इंटरप्राइज है, एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो मल्टीपल सेक्टर्स में, वो पेट्रोकेमिकल्स में, रिटेल में है, टेलीकॉम में है। सो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम लोग केवल एक सेक्टर को कैटर कर रहे हैं, हम लोग केवल टेलीकॉम को ही देख रहे हैं। अगर वो मल्टीपल डोमेन में है या मल्टीपल वर्टिकल्स में है तो हमें सब एंड टू एंड कवर करना चाहिए as a part of enterprise IT. So there must be a one governance और management body as a centralised way, वो सारे ही इंटरप्राइज के जितने भी वर्टिकल्स हैं वो इंटरप्राइज लेवल पे एंड टू एंड कवर करनी चाहिए। और इसके लिए कौन हेल्प करेगा, अभी मैं थोड़ी देर पहले बताया था, इसके लिए आपको हेल्प करेगा सीनियर मैनेजमेंट और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। कैसे हेल्प करेगा? वो इस्टेब्लिश करेगा कि जो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी का गवर्निंग बॉडी है that will be integral और transparent part of enterprise level of governance. अभी आपको समझ में आया जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया था कि uh, जो मैं आपको बता रहा था कि सीनियर मैनेजमेंट और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को क्यों हम लोग अकाउंटेबल बनाते हैं, because they help you to, they help the enterprise governing body to be a part, integral part of enterprise level of governance. ठीक है, तो यहाँ पे हेल्प करेगा। आप साइलो में काम कर रहे हैं, आप केवल एक टेलीकॉम डोमेन को कवर कर रहे हैं, बट एक्चुअल में कवर क्या करना चाहिए, उस ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी वर्टिकल्स हैं, जितने भी डोमेन हैं, जितने भी एरिया में वो काम कर रहा है, चाहे वो पेट्रोकेमिकल हो, हाइड्रोकार्बन हो, या रिटेल हो, या टेलीकॉम हो, उस सब में आपको इस्टेब्लिश करना है अपना सी सॉक। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है which is very important, that is importance of information security governance. हम लोग इन्फॉर्म अगर इन्फॉर्म अगर सिक्योरिटी गवर्नेंस इस्टेब्लिश करते हैं, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस इस्टेब्लिश करते हैं, तो उसकी ज़रूरत क्या है। बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसको आप पढ़ेंगे तो आपके बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे। और मैं बता रहा हूँ आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन के आने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आप इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस को इस्टेब्लिश करते हैं तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये आपको बचाता है किसी भी पोटेंशियल सिविल और लीगल डैमेज से। क्यों? बिकॉज ये आपको जो भी इंफॉर्मेशन है वो एक्यूरेट देगा और जो भी इंफॉर्मेशन है वो प्रोटेक्टेड होगी, मतलब उसमें बाद में कोई चेंज नहीं कर पाएगा। मतलब मेरा पॉइंट ये है कि आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन है, अगर वो मान लीजिए इनएक्यूरेट हुई या इनसफिशिएंट हुई या प्रोटेक्टेड नहीं हुई, सो ऑफ कोर्स उसका रिपरकशंस क्या होगा कि वो कोई ना कोई लीगल या सिविल लाइबिलिटी में आ, जा, आए, आ जाएगा। ठीक है, सो अगर आपके पास एक गुड इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस है तो वो इंश्योर करेगा कि जो भी इंफॉर्मेशन है वो प्रॉपरली प्रोटेक्टेड हो, सफिशिएंट हो और एक्यूरेट हो, so that if in case something comes तो you have sufficient data और material to protect yourself. So this will help to address the increasing potential of potential for civil or legal liability to the enterprise and senior management. ठीक है, this is one. Second thing is, जो आप अगर गेस करेंगे तो भी आप समझ जाए, समझ जाएंगे, अगर आपके पास इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस एक अच्छे से इस्टेब्लिश है तो ये आपको हेल्प करेगा और इंश्योर करेगा कि आप कंप्लायंस जो, जो भी पॉलिसीज़ हैं उसके कंप्लाइड हो। ठीक है, it provide assurance of policy compliance. ठीक है, मतलब इट विल इंश्योर कि आपके पास जो भी कंप्लायंस है, फॉर एग्जांपल अगर आप पेमेंट कार्ड इंडस्ट्री में अगर आप क्रेडिट कार्ड का ट्रांसफ़र करते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन में क्रेडिट कार्ड का, तो it will help you to ensure that आपके पास P C I D S S का कंप्लायंस हो। अगर आप क्रिटिकल इंफॉर्मेशन या इंफ्रास्ट्रक्चर में आपकी कंपनी डील करती है या आपकी ऑर्गेनाइजेशन का इम्पैक्ट नेशनल लेवल पे होता है, so there is a compliance called NCIIPC, National Critical Information Infrastructure Protection Centre, that is been manage by PMO, Prime Minister Office. वो आप उसके थ्रू आप कंप्लाइड होने चाहिए, ठीक है। सो, अगर आपके पास गुड इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस है तो ये सारी कंप्लायंस को आपको इंश्योरेंस रहता है कि your organisation will be complied for these kind of a compliances, ठीक है। इसके अलावा और क्या फ़ायदा होता है, आपके, आपका गेस वर्क, आप प्रिडिक्ट करने में आपकी क्षमता बढ़ जाती है। You can predict कि आपके पास कौन सा इन्फॉर्मेशन है जिस पे अटैक होने की संभावना है, आपका कौन सा क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन है या क्रिटिकल एप्लीकेशन है जिस पे अटैक हो सकता है, या अगर हुआ तो हाउ और what are the things, what are the mechanism you can protect your organisation, ठीक है। सो ये भी आपकी प्रिडिक्टेबिलिटी की क्षमता बढ़ जाती है। और इसके अलावा जो आपका बिजनेस है, बिजनेस ऑपरेशंस है, उसकी अनसर्टेनिटी भी आप, आप मैनेज कर सकते हैं। मतलब आपके, अगर आपको पता है कि बिजनेस ऑपरेशंस में अगर मान लीजिए कोई मेरा ई कॉमर्स वेबसाइट है, ठीक है, और आपको लगता है कि फेस्टिव सीजन में उस पर साइबर अटैक्स हो सकता है, जेन्युइन साइबर अटैक्स भी हो सकता है और पेड साइबर अटैक्स भी हो सकता है। मान लीजिए डीडॉस अटैक हो गया by a computer e commerce website, जिसका पर्पज़ केवल इतना है कि भाई कैसे भी करके इस साइट का ट्रैफिक स्लो कर दो और या इंश्योर करो ये साइट कुछ घंटे के लिए बंद हो जाए। सो, आप, आप by having good information security governance you can reduce uncertainty, uncertainty of business operations by lowering risk to definable and acceptable level. आप अपने ऑर्गेनाइजेशन का रिस्क को कम कर सकते हैं अप टू the level जहाँ पे आप उस रिस्क को एक्सेप्ट कर सकें, ठीक है। So that is also one of the important part of information security governance. इसके अलावा ये क्या करता है, एक फ्रेमवर्क इस्टेब्लिश करता है, एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है, एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है जिसकी मदद से आप लिमिटेड सिक्योरिटी रिसोर्स से आप अपना जो भी बिजनेस है या इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी है आप उसको ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। ये तो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन भी किया था जब मैंने कोविड का फ्रेमवर्क आपको एक्सप्लेन किया था, जहाँ पे मैंने बताया था कि स्टेक होल्डर की नीड आती है और गवर्नेंस का की ऑब्जेक्टिव होता है for value creation is benefit realization, risk optimization and resource optimization. तो ये वही पॉइंट इन्होंने बताया है as a part of importance of information security governance, ठीक है। इसके अलावा और क्या करता है, ये प्रोवाइड करता है certain level of assurance that critical decisions are not based on faulty information. मतलब आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है that has to be correct every time, every single time. It it should not be like कि आपने कोई ट्रांजेक्शन किया और उस ट्रांजेक्शन में एक्स अमाउंट था बट एक्चुअल में वो वाई अमाउंट था। तो आपके पास अगर इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस है तो आप क्या करेंगे, उसके बेसिस पे आप एस्टेब्लिश करेंगे सर्टेन कंप्लायंस, और सर्टेन कंप्लायंस में क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा P C I D S S, ठीक है, पेमेंट कार्ड इंडस्ट्री का जो कंप्लायंस रहता है, और उसके बेसिस पे आप इंश्योर करेंगे कि जो भी क्रिटिकल डिसीजंस है in terms of transaction that should not be based on the faulty information. क्योंकि अगर आप P C I D S S को कंप्लायंस को फॉलो करेंगे तो वहाँ पे देयर आर सर्टेन क्लॉजेज जहाँ पे इंश्योर करेंगे कि आपका डेटा सिक्योर्ड रहे, आपका डेटा इनक्रिप्टेड रहे, आपका डेटा प्रोटेक्टेड रहे किसी भी स्टेट में, चाहे वो ट्रैवल कर रहा हो, चाहे इन ट्रांजिट हो, चाहे ड्यूरिंग स्टोरेज हो, ठीक है, एट रेस्ट। सो ये आपको इस्टेब्लिश करने में हेल्प करेगा। So this will ensure that जो आपका क्रिटिकल डिसीजंस हैं that should be based on correct information, not on based of faulty information. Next है कि ये एक फाउंडेशन इस्टेब्लिश करने में और efficient and effective risk management, process improvement, rapid incident response and continuity management में आपको हेल्प करता है अगर आपके पास information security governance properly establish है। इसके अलावा of course one of the very important thing, अगर आपने इतना कुछ किया है तो ये आपका जो ट्रेडिंग पार्टनर है उसको कॉन्फिडेंस देता है कि yes I am working with an organisation जहाँ पे प्रॉपर कंप्लायंस है, people know what they are doing, मेरा डेटा सिक्योर है, मेरा डेटा में कोई मैनिपुलेशन नहीं हो सकता है, they are following certain regulatory compliance. So ये आपके जो ट्रेडिंग पार्टनर है उसको कॉन्फिडेंस देता है, आपका ट्रस्ट इंप्रूव करता है। नेक्स्ट पॉइंट वही था, improving trust in customer relationship, आपका जो कस्टमर रिलेशनशिप है उसमें ट्रस्ट इंप्रूव करता है। इसके अलावा इतना कुछ रहेगा तो ऑफकोर्स आपके इंटरप्राइज की रेपुटेशन भी बढ़ेगी, ठीक है। सो ये प्रोटेक्ट करता है इंटरप्राइज की रेपुटेशन। नेक्स्ट पॉइंट आता है enabling new and better way to process electronics transaction. ये मैंने अभी आपको वही बताया, ये इसकी वजह से आप कंप्लायंस फॉलो करेंगे, कंप्लायंस फॉलो करेंगे तो उसमें one for example P C I D S S की बात कर लेते हैं। सो उसमें वन ऑफ द कंप्लायंस में one of the clause is कि आपका जो भी ट्रांजिशन है, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन है, that has to be protected, that has to be encrypted up to certain level. So this will enable and ensure the better way to process electronic transactions. That's how you are protecting your organization data while in transit. Next, next है ये अकाउंटेबिलिटी प्रोवाइड करता है। क्यों प्रोवाइड करता है? किसी का गला पकड़ने के लिए नहीं, इसलिए करता है for safeguarding information during critical business activities such as merger और एक्विजिशंस, बिजनेस प्रोसेस रिकवरी और रेगुलेटरी रिस्पॉन्स।
ये अकाउंटेबिलिटी सेट करता है सीनियर मैनेजमेंट और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को, so that they will help. वही मैंने पॉइंट भी बताया था ना कि क्यों अकाउंटेबिलिटी प्रोवाइड करना करता है सीनियर मैनेजमेंट को और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को। वो आपको हेल्प करते हैं प्रोसेस इंप्रूवमेंट में, they will help for the establishing of policy. Top to bottom में हमेशा इन्फोर्समेंट पॉलिसी का रहता है जो इस्टेब्लिश, अगर आपको कोई भी प्रोसेस इस्टेब्लिश कराना है so approach should be always from top to bottom, ठीक है। So it will provide accountability for safeguarding information during critical business activity such as merger, acquisition, business process recovery and regulatory response. Next and last point आ जाता है, not last but not the least, effective management of information security resources. Information security resources को इफेक्टिवली मैनेज करने में इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस हेल्प करता है, अगर आपका information security governance properly establish है तो। So these are the few important points जो आपको हेल्प करेगा कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने में भी और आपके एनीवे आपके नॉलेज के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। So that is the importance of information security governance. दोस्तों अभी तक हम लोगों ने जो टॉपिक पढ़ा है ये इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस का आ, एक हाई लेवल अंडरस्टैंडिंग था। नेक्स्ट टॉपिक आता है outcome of information security governance. इसमें हम लोग पढ़ेंगे strategic alignment, value delivery, risk management जैसे कुछ टॉपिक, ठीक है। अब जल्दी से क्वेश्चंस देख लेते हैं जो मैंने आपको बताया था कि करीब चार क्वेश्चंस तो मैं आज के वीडियो में कवर करने का कोशिश करता हूँ। क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए देखिए जो टिपिकल अप्रोच रहती है कि हम लोग पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं फिर ऑप्शन देते हैं, नहीं वैसे नहीं करना चाहिए। देखिए ये मेरा वे है, आपके आपको अच्छा लगता है वैसे ही पढ़िए। जो मैं जो मैं रिकमेंड करता हूँ कि पहले आप ऑप्शंस पढ़िए, क्वेश्चंस को ना पढ़िए। उसके बाद जब आप ऑप्शन पढ़ेंगे ना तो आपका माइंड प्रिपेयर हो जाएगा एक गेस वर्क करने में कि किस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है। और उसके बाद जब आप क्वेश्चन पढ़ेंगे तो आपको क्वेश्चन को और डिटेल में समझ में आ जाए, क्योंकि आपने टॉपिक, आपने ऑप्शंस पढ़ चुके हैं। तो हो सकता है क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते ही आपके पास एक, एक उन चार ऑप्शन जो मैंने जो आपने अभी पढ़ा है उसमें से एक आंसर आपको समझ में आने लगे, ठीक है। चलिए समझते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है जिसमें ऑप्शन ए है टेक्निकल, ऑप्शन बी है रेगुलेटरी, थर्ड है प्राइवेसी एंड फोर्थ है बिजनेस। अब इस क्वेश्चन को देख के क्या लगता है? तो ऑप्शन है technical, regulatory, privacy and business. अब इसको पढ़ के आपको क्या लग रहा है? ये जरूर डोमेन वन से आने के चांसेस है क्योंकि ये गवर्नेंस रिलेटेड क्वेश्चन लग रहा है, ठीक है। अब चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन है which of the following requirement would have the lowest level of priority in information security.
आपने ऑप्शन क्या क्या पढ़े थे? Technical, regulatory, privacy and business. आप ध्यान से सोचिए, ये टॉपिक मैंने कवर किया था जब मैंने आज ही पढ़ाया है, आ, इसी वीडियो में मैंने ये टॉपिक कवर किया था जहाँ पे मैंने बताया था कि कौन सा लोएस्ट प्रायोरिटी होगा और किसकी, अ, कोई भी फेलियर होता है तो उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल रहता है, अकाउंटेबल रहता है और रिस्पॉन्सिबल भी रहता है। क्वेश्चन मैं फिर से पढ़ देता हूँ। Which of the following requirement would have the lowest level of priority in information security? Option भी पढ़ देता हूँ। ऑप्शन है technical, regulatory, privacy and business. ये कहना चाह रहा है lowest level of priority information security में किसकी होती है। देखिए इसका आंसर अगर आपको नहीं पता है आप वीडियो पॉज करिए, एक गेस करिए, उसके बाद आगे के देखिएगा। देखिए इसमें चार ऑप्शन है, technical, regulatory, privacy and business, और इसमें करेक्ट आंसर है टेक्निकल। क्यों? देखिए मैंने आपको बताया था कि कभी भी रेगुलेटरी, स्टेक होल्डर, गवर्नेंस या मैनेजमेंट की बात करते हैं और टेक्निकल की बात करते हैं, so technology will be always the lowest priority. क्यों? बिकॉज टेक्नोलॉजी वैसी ही काम करेगी जैसी हम लोग ने गवर्निंग बॉडी ने उसको डायरेक्शन दिया है टू मैनेजमेंट, और उसके अकॉर्डिंग वो कॉन्फ़िगर होगी, उसके अकॉर्डिंग वो काम करेगी। So technology may also have certain limitations, right, but it should not be the only technology who is, uh, considered as a one of the failure point for, uh, any kind of attacks, cyber attacks. इसका डिस्क्रिप्शन मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। Information security priority may at times override technical specification, which then must be rewritten to conform to minimum security standard. Regulatory and privacy requirements are government, government mandate. So देखिए रेगुलेटरी और, अ, जो प्राइवेसी है ये गवर्नेंस, गवर्नमेंट की मैंडेट रहती है, सो आप इसको लोअर प्रायोरिटी में नहीं डाल सकते, ठीक है। And, uh, the need of the business should always take precedence in deciding the information security, uh, priorities. और थर्ड ऑप्शन था इसमें, सॉरी फोर्थ ऑप्शन था बिजनेस। तो अब बिजनेस की नीड को भी आप प्रायोरिटी पे नहीं ला सकते, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो बचा क्या ऑप्शन? टेक्निकल। देखिए टेक्निकल, रेगुलेटरी, प्राइवेसी और बिजनेस, इसमें रेगुलेटरी और प्राइवेसी तो गवर्नमेंट बॉडी ने बोला है कि भाई ये आपको कंसिडर करना ही पड़ेगा, सो आप उसको लोअर प्रायोरिटी में नहीं डाल सकते। फोर्थ ऑप्शन है बिजनेस। बिजनेस को आप कैसे लोअर प्रायोरिटी में डाल सकते हैं? तो बचा क्या? Technical. That means technical should be on lower priority. ये अनदर एक्सप्लेनेशन था जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया था। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें ऑप्शंस हैं provide cost benefit to the organisation, option B is ensure all member of the IS team understand corporate governance, third option है ensure that all operations within the security team are consistent, and fourth option है ensure a fast response time for regulations. अब पढ़ते हैं question. The most important reason for aligning information security governance with corporate governance is to. Information security governance को अलाइन करना चाहिए कॉर्पोरेट गवर्नेंस के साथ। क्यों? मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है provide cost benefit to the organisation, second option है ensure all member of the information security team understand corporate governance, ensure that all operation within security team are consistent, and fourth option है ensure a faster response time for regulator, regulations. देखिए एक आपको मैं ट्रिक बताता हूँ, जब कभी भी कॉस्ट बेनिफिट वैल्यू या, अ, मनी, मॉनेटरी टर्म्स का कुछ भी ऑप्शन आता है तो उस पर फोकस करिएगा, चांसेस आर वेरी हाई कि वो क्वेश्चन सही हो सकता है, वो ऑप्शन सही हो, सही हो सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए क्या है, provide cost benefit to the organisation. देखिए मैंने आपको सबसे पहले जो एग्जांपल दिया था सीसॉक का, मैंने ये बताया था ना कि अगर सीसॉक को इस्टेब्लिश करते हैं तो कितने का प्रॉफिट हो सकता है, अगर नहीं करेंगे तो कितने का नुकसान हो सकता है। सो मैं आपको क्या एक्सप्लेन कर रहा था, मैं आपको कॉस्ट बेनिफिट ही तो एक्सप्लेन कर रहा था ना। सो यहाँ पे it provide cost benefit to the organisation, ये ऑप्शन करेक्ट रहेगा। अब मैं आपको इसको और डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ। See the correct option is, uh, provide cost benefit to the organisation. क्यों? क्योंकि अगर आपने इसको अलाइन नहीं किया, non alignment of corporate governance and security governance will result in potential weak, duplicate और unnecessary controls, and this can result in additional cost to the for to the organisation to rework and align security governance with corporate governance. मतलब अगर, अगर हमारा इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस और कॉर्पोरेट गवर्नेंस अलाइन नहीं है तो ये हमारा रीवर्क हो सकता है, हमारा अननेसेसरी कंट्रोल्स हम लोग स्टैब्लिश कर सकते हैं और जिसकी वजह से हमारा मिस अलाइनमेंट हो सकता है between security governance and corporate governance में। अच्छा, इसमें एक, एक क्वेश्चन मैं भी पूछता हूँ इन एडिशन टू दिस, इसको अलाइन करने के लिए किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी या अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए? याद करिए, ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, जहाँ पे मैं आपको बता रहा था कि जो सीनियर मैनेजमेंट और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उनको अकाउंटेबल क्यों बनाते हैं? उनको अकाउंटेबल इसलिए बनाते हैं, one of the important reason is कि they we want them to be ensure that कि जो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस है वो इंटरप्राइज लेवल की या कॉरपोरेट गवर्नेंस के साथ इंटीग्रल और ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस रहे। मीन्स इंटरप्राइज लेवल पे क्या हो रहा है वो भी हमारे इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस में कवर हो। It should not work in silos. तो आपको क्लियर हो गया ए ऑप्शन क्यों सही है, provide cost benefit to the organisation. Next question आ जाता है जिसके ऑप्शन है preserving the confidentiality of sensitive data, establishing international security standard for data sharing, adhering to corporate privacy standard, and fourth is establishing system management responsibility for information security. अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। When implementing effective security governance within the requirement of the company's security strategy, which of the following is the most important factor to consider? देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जब हम कभी भी इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस को एस्टेब्लिश करते हैं एक रिक्वायरमेंट के कंपनी की सिक्योरिटी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग, सो कौन सा सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर को हम लोग कंसिडर करते हैं? वो फैक्टर कौन कौन से हैं? Preserving the confidentiality of sensitive data, establishing international security standard for data sharing, adhering to corporate privacy standard और establishing system management responsibility for information security. देखिए जहाँ पे भी option number A which is preserving the confidentiality of sensitive data is correct. Why? Because देखिए किसी भी इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन का गोल यही रहता है to protect the information asset. ठीक है, information security standards are situational, depend upon the company and its business. Information security standards कई बार बिजनेस या कंपनी के हिसाब से सिचुएशनल बेस होता है, it's not always mandatory. और अगर आप प्राइवेसी स्टैंडर्ड्स को फॉलो आपको करना ही रहेगा। Adhering to, third option is adhering to corporate privacy standard is important, but those standards must be appropriate and adequate and are not the most important factor to consider. लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर कंसिडर करने के लिए नहीं रहता है। आपको प्राइवेसी और standards are very important, but it's not like कि आप, आप इसको ओवरराइड कर सकते हैं आ, किसी और फैक्टर से, like preserving the confidentiality of sensitive data. And last option is establishing system manager responsibility for information security. Establishing system manager responsibility for information security means all employees are responsible for information security, but is not the most important factor to consider. देखिए यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, सिस्टम मैनेजर को ही रिस्पॉन्सिबल बना रहे हैं for information security, but the fact is all employees are responsible for information security. And इन चारों में देखें तो इम्पॉर्टेंट फैक्टर हमारा सेंसिटिव डेटा की कॉन्फिडेंशियलिटी को प्रिजर्व करना ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। ठीक है, last option is well defined objective, time frame for delivery, adoption of international control framework like COBIT, ISO, and fourth option is complete policy. इसमें देखिए क्वेश्चन है, as an information security manager you are developing information security strategy for organisation, which is most important component for strategy. Strategy develop करने में सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कौन सा है? First option is well defined objective, second option is time frame for delivery, third objective is adoption of international control framework like COBIT, ISO etcetera, fourth option is complete policy. देखिए सिंपल सा इसका आंसर ए ही है, which is well defined objective. क्यों? अगर आपके पास ऑब्जेक्टिव ही नहीं क्लियर है तो आप स्ट्रेटेजी क्या बनाएंगे? Simple straight forward answer. Without defined objective strategy the plan to achieve objective can not be develop. So आप स्ट्रेटेजी डेवलप ही नहीं कर पाएंगे अगर आपके पास ऑब्जेक्टिव ही नहीं है। ठीक है, time frame for delivery is important but not critical for inclusion in strategy in strategy document. आपके लिए वो इतना क्रिटिकल नहीं है। Time frame for delivery are important. ठीक है, similarly the adoption of control framework is not critical to have successful information security strategy. आप कोविड फ्रेमवर्क फॉलो करते हैं या नहीं करते हैं ये इम्पॉर्टेंट तो है, बट इतना भी इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आप ऑब्जेक्टिव को भूल जाइए और आप फ्रेमवर्क को फोकस करिए, बिकॉज यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है मोस्ट, मोस्ट लिखा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट। सो अगर आप कंपेयर करें कि वेल डिफाइंड ऑब्जेक्टिव और फ्रेमवर्क में से, तो well defined objective is the most critical thing. And last point is complete policies. See, policies are developed subsequent to and as in part of implementation of strategy. आप स्ट्रेटेजी डेवलप करेंगे तो उसमें पॉलिसीज तो डेवलप होगी ही होगी। ठीक है, so that is the reason option number A which is well defined objective is the most critical component for strategy, right. So friends, ये चार क्वेश्चन थे और प्लस कुछ टॉपिक्स थे जो मैंने आज कवर करा है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ डू मेंशन अगर आपको कोई टॉपिक अगर क्लियर नहीं है, मैं उसके लिए आपको और डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। और कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और बेल आइकन नहीं दबाया तो प्लीज़ ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। Thank you so much, thanks for your time, bye bye and take care.